हेलो डिवाइन सोल्स, चलिए आज मैं यहाँ पर चेक करना चाहूँगी आप लोगों के लाइफ में चैलेंजेस क्या है। एज अ Couple आप लोगों के लाइफ में क्या है चैलेंज, आप दोनों की लाइफ में क्या है challenge. Balance, simply love. As a couple आप लोगों की चैलेंज क्या है? ओके, यहाँ से है कंट्रोल। कंट्रोल इश्यूज हो सकते हैं आप दोनों में। हो सकता है आप दोनों अपने इमोशंस को एक्सप्रेस नहीं करते हो, या कोई एक पर्सन एक्सप्रेसिव नहीं है, या इस कनेक्शन की गहराइयों को नहीं समझ रहे हैं, जो ट्रूथ है, जो पर्पस है उसको नहीं देख रहे हैं। कोई एक पर्सन या आप दोनों ही हो सकता है ऐसा कुछ कर रहे हो। तो ये आप लोगों की चैलेंज है। आप लोगों को क्लियरली देखना पड़ेगा इस कनेक्शन की जो एक्चुअल ट्रूथ है उसको देखना पड़ेगा, और जो पर्पस है उस पर वर्क करना पड़ेगा। एक दूसरे को कंट्रोल करने से बचना पड़ेगा। ओके, आप दोनों को एक दूसरे में कम्प्लीटली ट्रस्ट करना पड़ेगा। ओके, और डिवाइन पर सरेंडर रखना पड़ेगा कि जो भी है आगे वो आप लोगों के लिए सही है, ये ट्रस्ट रखना पड़ेगा। ये आप लोगों के लिए चैलेंज हो सकती है। ओके, और ये जो कनेक्शन है, ये जो बॉन्ड है आप लोगों में, ये बहुत पावरफुल है। तो अभी आप लोगों पर है कि आप लोग कैसे इसको और ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बनाते हो, कैसे आप दोनों एक दूसरे पर ट्रस्ट बिल्ड करते हो, साथ में कैसे आगे बढ़ते हो लाइफ की जर्नी में, एक दूसरे को हेल्प करते हुए कैसे आगे बढ़, बढ़ सकते हो, अंडरस्टैंडिंग कैसे आप दोनों में रहेगी, एक दूसरे को रूट लेवल पर कैसे समझ सकते हो, ये आप लोगों को प्रैक्टिस करनी है। ओके, एज अ Couple ये आप लोगों की चैलेंज हो सकती है। और साथ में हर एक सिचुएशन में एक दूसरे के लिए लव को चूज़ करना, चाहे कोई भी सिचुएशन क्यों ना हो, आप दोनों एक दूसरे के लिए लव को चूज़ करें। मतलब हो सकता है ट्रस्ट इश्यूज हो, हो सकता है प्रॉब्लम आए, स्ट्रगल आए, लेकिन हर एक सिचुएशन में लव को चूज़ करें, चाहे कोई भी सिचुएशन क्यों ना हो, एक दूसरे का साथ हमेशा दे। यही आप लोगों को सीखना है, यही आप लोगों को प्रैक्टिस करनी है इस कनेक्शन में। और अपने आप की फेमिनिन एंड मैस्कुलिन साइड को बैलेंस करना है। हो सकता है आप दोनों स्पिरिचुअल जर्नी के पार्ट हो, सोलमेट हो सकते हो आप लोग, ट्विन सोल्स आप लोग हो सकते हो, और आप दोनों की एक दूसरे के साथ जन्मों जन्मों का कनेक्शन है। तो यहाँ पर आप दोनों एक दूसरे को कुछ सिखाने आए हो, लेसन्स आप लोगों की कुछ ना कुछ है। तो ये कभी भी ना सोचे कि ये पर्सन गलत कर रहा है मेरे साथ। जो भी ट्रिगर्स आपको मिल रहे हैं ना आपके पार्टनर से, वो आपकी ग्रोथ के लिए है, वो आपकी सोल की ग्रोथ के लिए है। तो इसको समझे, कभी भी एक दूसरे को गलत मत समझिए, ब्लेम मत करें। ये आप लोगों को प्रैक्टिस करनी होगी। और साथ में अपनी इनर फेमिनिन और मैस्कुलिन को बैलेंस करना है, मतलब प्रैक्टिकलिटी और स्पिरिचुअलिटी, साथ में अपनी इमोशनल साइड को प्रॉपरली आप लोगों को बैलेंस करनी है। ओके, यही कुछ आप लोगों के लिए चैलेंज है। अगर आप लोग इन सबको प्रॉपरली मेंटेन करते हो तो आगे आप लोग ज़रूर से एक हार्मोनियस लविंग रिलेशनशिप को एंजॉय करेंगे। ओके।